नमस्कार दोस्तों, study with gyan prakash में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मासिक करंट अफेयर के आज के वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे जनवरी माह के संपूर्ण करंट अफेयर का सार संक्षेप। हमने कोशिश करी है कि प्रतिदिन से सबसे महत्वपूर्ण एक या दो घटनाओं को ही लिया जाए, इस प्रकार से पूरे महीने का हम लोग रिवीजन करेंगे। तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और पूरा वीडियो आपको ध्यान से देखना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं फ्रेंड्स, और पहला क्वेश्चन जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है उस पर नजर डालते हैं। तो हाल ही में railway बोर्ड का नया चेयरमैन और सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? और फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। देखिए फ्रेंड्स, पूर्वोत्तर railway गोरखपुर के महाप्रबंधक और उन्नीस सौ तिरासी बैच के सीनियर आईआरएसईई अधिकारी विनय कुमार त्रिपाठी को railway बोर्ड का नया चेयरमैन और सीईओ पद पर नियुक्त किया गया है। महाप्रबंधक विनय कुमार त्रिपाठी की नियुक्ति निवर्तमान चेयरमैन और सीईओ सुनीत शर्मा की जगह पर की गई है। यह नियुक्ति 1 जनवरी 2022 से 30 जून 2022 के लिए, यानी कि मात्र 6 महीने के लिए की गई है। हाल ही में किसे ऑर्डर ऑफ कनाडा से सम्मानित किया गया है? देखिए फ्रेंड्स, इसका आंसर हो जाएगा option D, doctor Vaikuntham Iyer Lakshmanan, doctor Pradeep Merchant और नवजोत सिंह ढिल्लू। भारतीय मूल के 3 कनाडाई लोगों को उनकी उत्कृष्ट उपलब्धि, समुदाय के प्रति समर्पण, एक बेहतर राष्ट्र के निर्माण में मदद करने के लिए देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मानों में से एक ऑर्डर ऑफ कनाडा से सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 2021 का हिंदी का साहित्य अकादमी पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? देखिए फ्रेंड्स, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, दया प्रकाश सिन्हा। तो वर्ष 2021 के लिए साहित्य का अकादमी पुरस्कार की घोषणा कर दी गई है। हिंदी के लिए यह पुरस्कार दया प्रकाश सिन्हा को और अंग्रेजी के लिए नमिता गोखले को यह सम्मान देने की घोषणा की गई है। अटल इनोवेशन रैंकिंग 2021 में किस आईआईटी को पहला स्थान मिला है? तो यहां पर सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि आईआईटी मद्रास को। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में किस राज्य सरकार ने ई रूपी को लागू करने के लिए एनपीसीआई और एसबीआई से समझौता किया है? देखिए फ्रेंड्स, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि कर्नाटक। कर्नाटक सरकार ने छात्रों की स्कॉलरशिप के लिए ई रूपी स्कॉलरशिप इस्तेमाल करने का फैसला किया है। इसमें क्या होगा कि एक कोड मोबाइल पर भेजा जाएगा, वो टेक्स्ट फॉर्म में भी हो सकता है या व्हाट्सएप में कोड भी हो सकता है। उसी कोड को दिखाकर जो छात्र हैं वो अपने स्कॉलरशिप को प्राप्त कर पाएंगे, यानी कि जो मीडिएशन की प्रक्रिया थी वो समाप्त कर दी गई है इस ई रूपी को लागू करने के बाद। चौथी पैरा बैडमिंटन राष्ट्रीय चैंपियनशिप में किसने 2 स्वर्ण पदक जनवरी माह में जीते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि नितेश कुमार। चौथी पैरा बैडमिंटन राष्ट्रीय चैंपियनशिप का आयोजन भुवनेश्वर ओडिशा में हुआ। कब हुआ? 24, 25 और 26 दिसंबर 2021 में।
मिसेज इंडिया गैलेक्सी 2021 का खिताब किसने जीता है? देखिए फ्रेंड्स, ये तस्वीर आप पहचान रहे होंगे, ये हैं निकिता सोकल। विकल्प ए हमारा यहाँ पर करेक्ट है। हरदा मध्य प्रदेश की हैं ये डॉक्टर निकिता सोकल। इन्होंने दिल्ली में आयोजित मिसेज इंडिया गैलेक्सी अवार्ड 2021 को हासिल किया है और इसका आयोजन नई दिल्ली में वाइब्रेंट कॉन्सेप्ट के द्वारा किया गया था। दुनिया की सबसे लंबी मेट्रो लाइन किस देश में शुरू हुई? भारत, अमेरिका, चीन और रूस में। सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स यहाँ पर चीन, यानी कि विकल्प सी। शंघाई में मेट्रो नेटवर्क की अब कुल लंबाई 831 किलोमीटर हो गई है और यह दुनिया में सर्वाधिक है, सबसे अधिक है। प्रधानमंत्री मोदी ने मेजर ध्यानचंद खेल रत्न विश्वविद्यालय की आधारशिला कहाँ पर रखी है? देखिए फ्रेंड्स, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि मेरठ में खुलेगा मेजर ध्यानचंद खेल रत्न विश्वविद्यालय। आठवीं बार अंडर 19 क्रिकेट एशिया 2021 का खिताब किस टीम ने जीत लिया है? तो याद रखिएगा कि ये आठवीं बार है जब अंडर 19 क्रिकेट एशिया कप 2021 का खिताब जीता गया है भारत के द्वारा। सही जवाब ऑप्शन बी होगा। खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022-23 की मेजबानी कौन करेगा? देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर बात हो रही है खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022-23 के बारे में। आपको पता है कि 2021 की मेजबानी कर रहा है कौन? 2021 की मेजबानी जो है ये हरियाणा कर रहा है। इसके पहले सबसे पहले जो पहले यूथ गेम हुए थे उनकी मेजबानी दिल्ली में हुई थी। दूसरा यूथ गेम पुणे में खेला गया, तीसरा यूथ गेम गुवाहाटी में खेला गया था और अब जो चौथा होगा 2021 में इसका आयोजन हरियाणा करेगा और 2022 का हरियाणा में 2021 वाला होगा और 2022 का जो आयोजन होगा वो मध्य प्रदेश करेगा। तो विकल्प बी यहाँ पर करेक्ट है, याद रखिएगा। हाल ही में किस भारतीय गेंदबाज ने विदेशी धरती पर 100 विकेट पूरे किए हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए जसप्रीत बुमराह ने। और सेंचुरियन टेस्ट की दूसरी पारी में रासी वैन डर डुसेन दक्षिण अफ्रीकी क्रिकेटर को बोल्ड करके उन्होंने अपना सौवां विकेट हासिल किया है। केंद्रीय आयुष मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने कहां पर हार्टफुलनेस इंटरनेशनल योग अकादमी की आधारशिला रखी है? हार्टफुलनेस इंटरनेशनल योग अकादमी की जो आधारशिला फ्रेंड्स ये रखी गई है ऑप्शन सी, यानी कि हैदराबाद में। राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन के नए महानिदेशक कौन बनाए गए हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि जी अशोक कुमार। आगे बढ़ते हैं। ओएनजीसी की पहली महिला अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? क्योंकि फ्रेंड्स ओएनजीसी की यह पहली महिला अध्यक्ष होंगी, प्रबंध निदेशक होंगी, तो यह प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और वैशाली हिवासे, सोमा मंडल, अलका मित्तल और वायलेट बरुआ। सही जवाब इसका होगा ऑप्शन सी अलका मित्तल। अलका मित्तल जो है ये सुभाष कुमार की जगह लेंगी।
हाल ही में नासा के अंतर्राष्ट्रीय वायु और अंतरिक्ष प्रोग्राम को पूरा करने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो फ्रेंड्स ये महिला नहीं है, बल्कि यूँ कहिए कि ये स्टूडेंट हैं, गर्ल स्टूडेंट हैं और इनका नाम है जानवी डांगेती। ऑप्शन ए आपका करेक्ट है। जानवी डांगेती हाल ही में नासा का international air and space programme IASP पूरा करने वाली पहली भारतीय छात्रा बन गई हैं। शादी की कानूनी उम्र बढ़ाने संबंधी विधेयक की जांच करने के लिए किस समिति को गठित किया गया है? जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि अभी तक वर्तमान में लड़कियों की जो शादी की उम्र है वो 18 वर्ष है। अब इसे बढ़ाकर 21 वर्ष किया जाना है, जिसके लिए एक कमेटी गठित की गई है और इस कमेटी की अध्यक्षता कर रही हैं सुष्मिता देव। और आपको बता दें कि ये जो कमेटी है ऑप्शन बी सुष्मिता देव समिति, इसमें कुल 31 सदस्य हैं, जिसमें टीएमसी सांसद सुष्मिता देव एकमात्र महिला प्रतिनिधि हैं। कौन सा देश वर्ष 2022 में जी सेवन की अध्यक्षता करने जा रहा है? याद रखिएगा कि जी सेवन का सदस्य भारत नहीं है और जी सेवन की 2022 में अध्यक्षता करेगा जर्मनी। 26, 27 और 28 जून 2022 को जर्मनी में इसका आयोजन किया जाएगा। हाल ही में जिला सुशासन सूचकांक स्थापित करने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा बना है? जिला सुशासन सूचकांक स्थापित करने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश बन गया है जम्मू कश्मीर। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब ऑप्शन ए है। और देखिए फ्रेंड्स, अगर वीडियो आपको पसंद आ रहा है तब आप प्लीज इसे लाइक भी जरूर करें और अपने दोस्तों के बीच इसे शेयर जरूर कर दीजिएगा। देश का पहला पेपरलेस अदालत कौन सा हाई कोर्ट बना है? देखिए फ्रेंड्स, देश का जो पहला पेपरलेस अदालत है ये बन गया है केरल हाई कोर्ट। तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट है, जरूर याद रखना इसको। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में Kalpana Chawla centre for research in space and technology का उद्घाटन कहां पर किया गया? Kalpana Chawla space for research in space and technology का उद्घाटन किया गया है कहां पर? ऑप्शन बी चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी में। तो सही जवाब ऑप्शन बी है। तीन ट्रिलियन डॉलर मार्केट वैल्यू वाली दुनिया की पहली कंपनी कौन सी बनी है? तीन ट्रिलियन डॉलर मार्केट वैल्यू वाली जो दुनिया की पहली कंपनी बनी है यह एप्पल बन गई है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट है। देखिए फ्रेंड्स, रुपयों में यह रकम करीब 2.24 लाख अरब रुपए होगी। ठीक है, रामनाथ गोयनका पुरस्कार से हाल ही में किसे सम्मानित किया गया है? और इसका आंसर हो जाएगा जिसान ए लतीफ। ये जिसान ए लतीफ की तस्वीर है, तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट है। हाल ही में अमेरिकी नौसेना ने परमाणु वाहक पोत का नेतृत्व करने वाली जो पहली महिला बनी है कौन बनी है? अमेरिकी नौसेना में परमाणु वाहक पोत का नेतृत्व करने वाली पहली महिला कौन बनी है? Amy Barn Smith. Option C यहां पर करेक्ट है।
एमी बार्न स्मिथ कप्तान वाल्ट स्लाटर का स्थान लेंगी। एमी बार्न स्मिथ 2016 से 2019 तक अमेरिकी जहाज यूएसएफ अब्राहम लिंकन की कार्यकारी अधिकारी भी रह चुकी हैं। हाल ही में सबसे अधिक ओडीएफ प्लस गांव की सूची में कौन सा राज्य टॉप पर है? ओडीएफ प्लस गांव की सूची में टॉप पर है तेलंगाना। हाल ही में ये आंकड़े सामने आए हैं। विकल्प ए आपका यहाँ पर करेक्ट है। देखिए फ्रेंड्स, स्वच्छ भारत मिशन 2.0 ग्रामीण कार्यक्रम के तहत 31 दिसंबर 2021 तक ओडीएफ प्लस गांव की सूची में तेलंगाना टॉप पर है। दूसरे स्थान पर तमिलनाडु और तीसरे स्थान पर है कर्नाटक। वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक 2022 को कौन लॉन्च किया है? वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक 2022 को लॉन्च किया गया किसके द्वारा? सही जवाब ऑप्शन बी होगा, आईएमएफ यानी कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के द्वारा जारी किया गया है वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक 2022। हाल ही में विश्व युद्ध अनाथ दिवस world day for war orphans 2022 कब मनाया गया? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, प्रतिवर्ष 6 जनवरी को होता है world day of war orphans 2022। किस देश के कृत्रिम सूरज ने 17 मिनट तक 7 करोड़ डिग्री सेल्सियस ऊर्जा निकालकर विश्व रिकॉर्ड स्थापित किया है? 17 मिनट तक 7 करोड़ डिग्री सेल्सियस ऊर्जा निकालकर विश्व रिकॉर्ड बनाने वाला देश बन गया है ऑप्शन ए यानी कि चाइना। चीन के कृत्रिम सूरज ने एक बार फिर से नया विश्व रिकॉर्ड बनाया है। हेफई में स्थित चीन के इस न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्टर से 1056 सेकेंड या करीब 17 मिनट तक 7 करोड़ डिग्री सेल्सियस ऊर्जा निकली है। हाल ही में रिजर्व बैंक ने अंतर्राष्ट्रीय प्रेक्षण व्यवसाय के लिए किस बैंक को मंजूरी दी है? अंतर्राष्ट्रीय प्रेक्षण व्यवसाय के लिए जिस बैंक को रिजर्व बैंक ने मंजूरी दी है, इस बैंक का नाम है कौन सा? Option A Fino payment bank. Option A correct है। ठीक है, तो फिनो पेमेंट बैंक को रिजर्व बैंक ने इंटरनेशनल ऑब्जर्वेशन बिजनेस रेमिटेंस के लिए मंजूरी प्रदान कर दी है। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में शामिल होने वाला 102वां देश कौन सा बना है? तो अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन आईएसए का जो हेड ऑफिस है वो गुरुग्राम में है, आप जानते ही हैं, हरियाणा में। और इसमें शामिल होने वाला जो 102वां देश है ये एंटीगुआ और बारबुडा बना है। 101वां देश बना था अमेरिका। ठीक है, 102वां देश बन गया है एंटीगुआ और बारबुडा। बहुराष्ट्रीय अभ्यास सी ड्रैगन 2022 का आयोजन कहां पर किया गया? सी ड्रैगन 2022 का आयोजन कहां पर किया गया फ्रेंड्स? हिंद महासागर, अरब सागर, गुआम द्वीप और ऑस्ट्रेलिया। सही जवाब होगा इसका ऑप्शन सी गुआम द्वीप।
सी ड्रैगन एक अमेरिकी नेतृत्व वाला बहुराष्ट्रीय अभ्यास है जिसे हिंद प्रशांत क्षेत्र में पारंपरिक और गैर पारंपरिक समुद्री सुरक्षा चुनौतियों के जवाब में एक साथ संचालित करने के लिए पनडुब्बी रोधी युद्ध रणनीति का अभ्यास और चर्चा के लिए डिजाइन किया गया है। इसमें अमेरिका, कनाडा, भारत, जापान और दक्षिण कोरिया ने प्रतिभाग किया है। यह एक वार्षिक अभ्यास है। इसका आयोजन हुआ गुआम द्वीप पर। शंघाई सहयोग संगठन एससीओ के नए महासचिव कौन बने हैं? तो ये बन गए हैं ऑप्शन ए यानी कि झांग मिंग। चीन के वरिष्ठ राजनयिक झांग मिंग ने शंघाई सहयोग संगठन के नए महासचिव के रूप में कार्यभार को ग्रहण कर लिया है। हाल ही में ग्यारहवीं जूनियर राष्ट्रीय पुरुष हॉकी चैंपियनशिप 2021 को किसने जीता? ग्यारहवीं है जूनियर राष्ट्रीय पुरुष हॉकी चैंपियनशिप 2021 को जीत लिया है किसने? ऑप्शन सी सही है, उत्तर प्रदेश ने। और इसमें उप विजेता रहा कौन सा? तो चंडीगढ़। हाल ही में कर्नाटक राज्य का पहला एलएनजी टर्मिनल कहां पर स्थापित किया गया है? तो कर्नाटक राज्य का जो पहला एलएनजी टर्मिनल है फ्रेंड्स, ये स्थापित किया गया है मैंगलुरु में। ऑप्शन ए करेक्ट है। हाल ही में लॉन्च किया गया भारत का पहला स्वदेशी सर्वर का नाम क्या है? तो भारत का जो पहला स्वदेशी सर्वर है फ्रेंड्स, उसका नाम है रुद्र। ऑप्शन ए यहां पर करेक्ट है। ई गवर्नेंस पर चौबीसवां राष्ट्रीय सम्मेलन कहां पर आयोजित हुआ? ई गवर्नेंस पर जो चौबीसवां राष्ट्रीय सम्मेलन था, इसका आयोजन किया गया था हैदराबाद में। विकल्प ए यहां पर करेक्ट है। राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2020 में कौन सा राज्य शीर्ष पुरस्कार प्राप्त किया है? राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2020 बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये प्रश्न, इसका सही जवाब ऑप्शन बी होगा। जल शक्ति मंत्रालय की ओर से 7 जनवरी 2022 को तीसरे राष्ट्रीय जल पुरस्कार शक्ति जल राष्ट्रीय जल, जल तीसरे राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2020 में उत्तर प्रदेश ने अपना परचम लहराया है। राज्य ने सबसे ज्यादा अवार्ड अपने नाम किए हैं। केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने पुरस्कारों की घोषणा की है। तो याद रखिएगा कि राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2020 में टॉप पर रहा है उत्तर प्रदेश। पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज कौन बनी है? ये हैं आयशा मलिक। तो आपका सही जवाब ऑप्शन ए है। बहुराष्ट्रीय नौसैनिक अभ्यास मिलन 2022 का आयोजन कहां पर किया गया? बहुराष्ट्रीय नौसैनिक अभ्यास मिलन 2022 का आयोजन किया गया अभी हाल ही में। देखिए फ्रेंड्स, इसका आयोजन होगा 25 फरवरी से विशाखापत्तनम में। सही जवाब इसका ऑप्शन सी है।
भारत के पहले ओपन रॉक संग्रहालय का उद्घाटन कहां पर किया गया? ओपन रॉक संग्रहालय यहां पर चट्टानों को रखा जाएगा और इसका उद्घाटन जो है किया गया कहां पर? तो ऑप्शन बी हैदराबाद में। देखिए फ्रेंड्स, इस म्यूजियम में भारत के विभिन्न हिस्सों से लगभग 35 विभिन्न प्रकार की चट्टानों को प्रदर्शित किया गया है, जिनकी उम्र 3.3 बिलियन वर्ष से लेकर पृथ्वी के इतिहास के लगभग 55 मिलियन वर्ष तक है। तो काफी पुरानी चट्टानें आप यहां पर जाकर देख पाएंगे। नौवां नॉर्थ ईस्ट फेस्टिवल 2022 कहां पर आयोजित किया गया? नौवां नॉर्थ ईस्ट फेस्टिवल 2022 का आयोजन अभी हाल ही में किया गया कहां पर? असम में। तो विकल्प ए आपका यहां पर करेक्ट है। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस डेट को वीर बाल दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा की है? इसका उत्तर जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन बी, यानी कि 26 दिसंबर को प्रतिवर्ष अब मनाया जाएगा वीर बाल दिवस। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सिख गुरु गुरु गोविंद सिंह के प्रकाश पर्व के अवसर पर हर साल 26 दिसंबर को वीर बाल दिवस मनाए जाने की घोषणा कर दी है। गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2022 में बेस्ट फिल्म का पुरस्कार किसने जीता है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2022 में बेस्ट फिल्म का जो पुरस्कार है ये जीता है किसने? तो ऑप्शन सी सही होगा, the power of dog film ने, और इसके निर्देशक हैं जेन कैंपियन। हाल ही में गोल्डन ग्लोब अवार्ड जीतने वाली पहली ट्रांसजेंडर महिला अभिनेत्री कौन बनी है? देखिए ट्रांसजेंडर है तो महिला पुरुष नहीं कर सकते आप। ट्रांसजेंडर अभिनेत्री जो बनी है गोल्डन ग्लोब अवार्ड जीतने वाली पहली, इनका नाम है Michaela D Rodrigues, Michaela J Rodrigues, option A सही होगा, मिकेला जे रोड्रिग्स। देखिए फ्रेंड्स 9 जनवरी 2022 को घोषित उन्यासीवें गोल्डन ग्लोब अवार्ड में 31 साल की अभिनेत्री को टेलीविजन सीरीज ड्रामा में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का खिताब प्रदान किया गया है। दिसंबर 2021 ICC player of the month award किसने जीता है? तो दिसंबर 2021 का ICC player of the month award मिला एजाज पटेल को, विकल्प ए सही है। न्यूजीलैंड के करिश्माई spinner Ajaz Patel player of the month चुने गए। एजाज ने पिछले साल दिसंबर में मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में भारत के खिलाफ पारी में सभी 10 विकेट, जो 10 विकेट थे उसको झटका था, मतलब सभी 10 विकेट लिए थे और ये काफ़ी बड़ी उपलब्धि है। आईपीएल 2022 में कौन टाइटल स्पॉन्सर के तौर पर चीनी मोबाइल निर्माता वीवो की जगह लेगा? टाइटल स्पॉन्सर अब बनेगा वीवो की जगह कौन? टाटा ग्रुप। तो विकल्प बी यहां पर करेक्ट है। टाटा के पास 2022 और 2023 सीजन में आईपीएल का टाइटल स्पॉन्सरशिप रहेगा।
भारत के तिहत्तरवें ग्रैंड मास्टर कौन बने फ्रेंड्स? तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत के जो तिहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बने हैं इनका नाम है, क्या नाम है बताओ? सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन सी भरत सुब्रमण्यम। ठीक है, भरत सुब्रमण्यम ये भारत के तिहत्तरवें ग्रैंड मास्टर हैं और भारत के जो सत्तरवें ग्रैंड मास्टर बने थे उनका नाम आर राजा ऋत्विक, इकहत्तरवें ग्रैंड मास्टर संकल्प गुप्ता बने थे और बहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बने थे मित्राभ गुहा। तो चारों के नाम याद रखिएगा। Asian infrastructure investment bank AIIB के नए उपाध्यक्ष वाइस प्रेसिडेंट कौन बने हैं? Asian infrastructure investment bank AIIB के नए जो उपाध्यक्ष बने हैं ये हैं उर्जित पटेल, आरबीआई के एक्स गवर्नर। तो सही जवाब इसका ऑप्शन डी है। विश्व रैपिड शतरंज चैंपियनशिप 2021 का खिताब किसने जीता? विश्व रैपिड शतरंज चैंपियनशिप 2021 का खिताब जीत लिया गया है किसके द्वारा? ऑप्शन ए नोदीरबेक अब्दुसत्तारोव के द्वारा। तो ऑप्शन ए करेक्ट है। उज्बेकिस्तान में नोदीरबेक अब्दुसत्तारोव ने रूस के इयान नेपोमनी याचची को टाई ब्रेकर में हराकर विश्व रैपिड शतरंज चैंपियनशिप 2021 का खिताब जीता है। तो सही जवाब ऑप्शन ए है। हाल ही में असम का पहला खेल विश्वविद्यालय किस जिले में स्टार्ट हुआ है? सही जवाब इसका होगा फ्रेंड्स ऑप्शन सी, यानी कि डिब्रूगढ़ में। ठीक है, और हाल ही में जारी हेनले पासपोर्ट 2000, ये जो हेनले पासपोर्ट इंडेक्स है 2022 में जारी हुआ है, इसमें भारत की रैंकिंग क्या है? तो भारत पहुंच गया है एट्टी थर्ड पोजीशन पर, ऑप्शन सी करेक्ट है। और ये भी याद रखना कि भारत हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में तिरासीवें स्थान पर है, जो पिछले साल नब्बेवें स्थान पर था, तो सात अंक ऊपर आया है भारत। इसरो के नए चेयरमैन कौन बने हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा एस सोमनाथ। सही जवाब ऑप्शन बी है। हाल ही में किस देश में दुनिया की पहली बार मानव में सुअर के हृदय को ट्रांसप्लांट किया गया है? इंसान में सुअर का दिल लगाया गया है, कहां पर? अमेरिका में लगाया गया, ऑप्शन ए करेक्ट है। और अमेरिका की university of Maryland medicine UMM के डॉक्टरों ने सात जनवरी को मैरीलैंड के एक सत्तावन वर्षीय व्यक्ति डेविड वेनेट में सुअर का दिल ट्रांसप्लांट किया है और ये वाकई बहुत बड़ी उपलब्धि है। ठीक है, Indomitable a working women's notes on life work and leadership किताब आई है इंडोमिटेबल। इस किताब को किसके द्वारा लिखा गया है? सही जवाब है अरुंधति भट्टाचार्य, ऑप्शन सी यहां पर करेक्ट है। हाल ही में कौन सा शहर जल मेट्रो परियोजना वाला भारत का पहला शहर बन गया? कौन सा शहर जल मेट्रो परियोजना वाला भारत का पहला शहर बन गया फ्रेंड्स? तो इसका आंसर हो जाएगा option B Kochi. Cochin shipyard limited तेईस इलेक्ट्रिक शिपयार्ड बोट बनाएगा जो कि जल मेट्रो कही जाएंगी। पहली बोट का नाम रखा गया है मुजरिस और इसमें सहायता कर रहा है कौन सा देश? जर्मनी। ठीक है, हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने प्रधानमंत्री सुरक्षा चूक की जांच के लिए किसकी अध्यक्षता में एक पैनल का गठन किया है? आपको पता होगा कि प्रधानमंत्री जब पंजाब गए थे तो वहां पर उनकी सुरक्षा को लेकर गंभीर चूक सामने आई थी और इस चूक की जांच के लिए सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो पैनल गठित किया गया है उसको लीड करेंगी इंदु मल्होत्रा। विकल्प ए आपका यहाँ पर करेक्ट है। और सुप्रीम कोर्ट ने पीएम की पंजाब यात्रा के दौरान सुरक्षा चूक की जांच के लिए पूर्व न्यायाधीश इंदु मल्होत्रा की अध्यक्षता में कमेटी को गठित कर दिया है। हाल ही में कौन B W F junior ranking के अंडर 19 बालिका एकल वर्ग में दुनिया की नंबर एक खिलाड़ी बन गई हैं? B W F B W F junior ranking के अंडर 19 बालिका एकल वर्ग में दुनिया की नंबर एक खिलाड़ी जो बनी हैं, इनका नाम है तस्मीन मीर। क्या नाम है? तस्मीन मीर। तस्मीन मीर से पहले तेलंगाना की सामिया इमाद फारूकी, तेलंगाना की रहने वाली हैं सामिया इमाद फारूकी, वर्ल्ड रैंकिंग में पहले स्थान पर पहुंच चुकी थी। दुनिया का सबसे उम्रदराज स्थलीय जीव कौन सा है? और आप देख रहे हैं यहाँ पर, यहाँ पर एक कछुआ महाराज हैं और ये लगभग 200 साल के हो चुके हैं, एक कछुआ है। और ये भी याद रखना कि इसका नाम है, क्या नाम है? जोनाथन, ठीक है। और ये भी जानिए कि ये सेचल्स जियान टोर्टोइज है, प्रजाति का नाम होता है सेचल्स जियान टोर्टोइज। इसमें पृथ्वी पर सबसे उम्रदराज प्राणी है, लगभग 200 साल का ये हो चुका है। ग्लोबल प्राइवेट बैंकिंग अवार्ड 2021 में भारत के किस बैंक को सर्वश्रेष्ठ निजी बैंक के रूप में नामित किया गया है? इसको ऐसे समझिए कि कौन सा प्राइवेट बैंक भारत का बेस्ट बैंक है, तो वो है H D F C bank. Option C इसका करेक्ट है। और कौन सा राज्य पहली बार विश्व बधिर टी ट्वेंटी क्रिकेट चैंपियनशिप 2023 की मेजबानी करेगा? अब देखो यहाँ पर जो डेफ हैं, बधिर हैं, उन लोगों का एक विश्व कप होने वाला है, विश्व टी ट्वेंटी क्रिकेट चैंपियनशिप। इसकी मेजबानी करेगा कौन? ऑप्शन डी, यानी कि ये मेजबानी करेगा केरल। बधिरों की अखिल भारतीय खेल परिषद को 10 से 20 जनवरी 2023 तक केरल के तिरुवनंतपुरम में पहली बार विश्व बधिर टी ट्वेंटी क्रिकेट चैंपियनशिप की मेजबानी करने के लिए जो अनुमति है वो प्रदान कर दी गई है। हाल ही में अमेरिकी सिक्के पर दिखाई देने वाली पहली अश्वेत महिला कौन बनी है? इनका नाम बताना है आपको। और ये है माया एंजेलो। ऑप्शन सी सही है इसका, माया एंजेलो। और हाल ही में मिसेज वर्ल्ड 2022 का खिताब किसने जीता? मिसेज वर्ल्ड 2022। तो फ्रेंड्स ये हैं, इनका नाम है सैलिन फोर्ड, ये यूएसए से हैं। और यहाँ पर ये ड्रेस देखिए आप, तो ये ड्रेस भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। आपको बता दें कि नवदीप कौर हैं ये, और ये भारत से हैं, जिनको कुंडलिनी चक्र ड्रेस के लिए मिसेज वर्ल्ड 2022 में बेस्ट नेशनल कॉस्ट्यूम टाइटल मिला है।
तो ये बहुत बड़ी उपलब्धि है इनके लिए। और हाल ही में विश्व का सबसे बड़ा खादी राष्ट्रीय ध्वज कहाँ पर प्रदर्शित किया गया है? सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन बी, लोंगेवाला जैसलमेर में। भारतीय सेना ने राजस्थान के जैसलमेर में भारत पाकिस्तान सीमा पर खादी से बना दुनिया का सबसे बड़ा राष्ट्रीय ध्वज प्रदर्शित किया। खादी से बना तिरंगा 225 फीट लंबा है और 150 फीट चौड़ा है। इसका वजन करीब 1400 किलोग्राम है और इस झंडे को खादी ग्रामोद्योग ने बनाया है। ग्लोबल इकोनॉमिक प्रॉस्पेक्टस रिपोर्ट 2022 को किसने जारी किया? ग्लोबल इकोनॉमिक प्रॉस्पेक्टस रिपोर्ट आई है, इसको जारी किया गया है किसके द्वारा? जिसका सही जवाब है ऑप्शन सी, विश्व बैंक के द्वारा। तो ग्लोबल इकोनॉमिक प्रॉस्पेक्टस रिपोर्ट 2022 को किसने जारी किया है? विश्व बैंक ने। रिपोर्ट के मुताबिक वैश्विक आर्थिक विकास 2022 में घटकर 4.1% और 2023 में 3.2% हो जाएगा। 2021 में विकास दर कितनी थी? 5.5%। फोर्ब्स द्वारा जारी सूची के अनुसार 2021 में सर्वाधिक कमाई करने वाली जो महिला खिलाड़ी बनी हैं उनका नाम क्या है? सही जवाब इसका हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन ए, ये हैं नाओमी ओसाका। कहाँ से हैं? जापान से हैं। तो नाओमी ओसाका ने इनाम और विज्ञापनों से करीब 424 करोड़ रुपए कमाए हैं। भारत की जो पीवी सिंधु हैं वो 7.2 मिलियन डॉलर के साथ भारत की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली महिला एथलीट बन गई हैं। हाल ही में भारतीय नौसेना और किस देश की नौसेना के बीच पॉसेक्स 2022 सैन्य अभ्यास का आयोजन अरब सागर में किया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, भारतीय सेना और रूसी नौसेना ने अरब सागर में कोचिन बंदरगाह पर पॉसेक्स 2022 का आयोजन किया। Badminton tournament India open 2022, India open 2022 badminton tournament male singles का खिताब किसने जीता है? लक्ष्य सेन ने। विकल्प बी यहां पर करेक्ट है। भारतीय शटलर लक्ष्य सेन ने इंडिया ओपन बैडमिंटन का खिताब जीता है। महिला एकल का खिताब किसने जीता है? थाईलैंड की बुसानन ओंग बाम रुंगफान ने। बुसानन ओंग बाम रुंगफान। इसका आयोजन कहां पर हुआ था? नई दिल्ली में। 16 जनवरी 2022 को पंडित बिरजू महाराज का 83 वर्ष की अवस्था में निधन हो गया। इनका संबंध किससे था? तो ये एक जाने माने कथक नर्तक थे। विकल्प ए यहाँ पर करेक्ट है। और इनका संबंध लखनऊ घराने से था, ये भी याद रखना। जन्म 4 फरवरी 1938 में लखनऊ में ही हुआ था। हाल ही में विश्व आर्थिक मंच के दावोस एजेंडा शिखर सम्मेलन 2022 में भारत की अध्यक्षता किसने की है?
तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का जो दावोस एजेंडा शिखर सम्मेलन हुआ, इसमें भारत की अध्यक्षता की गई ऑप्शन ए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से दावोस शिखर सम्मेलन 2022 को संबोधित किया है। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में किस महासागर के अंदर एक बड़ा ज्वालामुखी विस्फोट हुआ है? सही उत्तर हो जाएगा इसका प्रशांत महासागर। ऑस्ट्रेलियाई महाद्वीप में स्थित टोंगा आइलैंड में समुद्र के नीचे यह विस्फोट हुआ था और यह विस्फोट बहुत ही जोरदार था। तो याद रखना कि ऑस्ट्रेलियाई महाद्वीप में प्रशांत महासागर के अंदर यह विस्फोट हुआ था, एक बड़ा ज्वालामुखी विस्फोट। हाल ही में महिला राष्ट्रीय आइस हॉकी चैंपियनशिप, राष्ट्रीय आइस हॉकी चैंपियनशिप का उद्घाटन कहां पर किया गया? सही जवाब इसका है ऑप्शन बी हिमाचल प्रदेश। और इसको जीता है किसने? तो लद्दाख ने जीता है, ये भी याद रखना। नौवीं महिला राष्ट्रीय आइस हॉकी चैंपियनशिप 2022 का आयोजन हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति जिले के काजा में आइस स्केटिंग रिंग में किया गया। लाहौल स्पीति का नाम आपको याद आ रहा होगा, यहीं पर हींग को उगाने का प्रयास किया जा रहा है भारत में। अभी तक जो भारत में सर्वाधिक आयात होती है हींग, वो कहाँ से होती है? अफगानिस्तान से होती है। हाल ही में किस बैंक ने IBS intelligence global fintech innovation award 2021 को जीता है? IBS intelligence global fintech innovation award किस बैंक ने जीता है? सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन डी एक्सिस बैंक ने। एक्सिस बैंक और सीआरएम नेक्स्ट सॉल्यूशन ने सीआरएम सिस्टम, सीआरएम मतलब कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट के लिए IBS intelligence global fintech innovation award 2021 को जीत लिया है। हाल ही में किसे सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष खिलाड़ी के रूप में चुना गया? सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष खिलाड़ी कौन बने हैं? तो इनका नाम है option B Robert Lewandowski. Poland के स्टार स्ट्राइकर हैं ये रॉबर्ट लेवांडस्की। लगातार दूसरी साल इनको फीफा के सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर का पुरस्कार प्रदान किया गया है। किसे अगले थलसेना उप प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कि मनोज पांडे को। ठीक है, तो केंद्र ने पूर्वी सेना की कमान संभाल रहे लेफ्टिनेंट जनरल मनोज पांडे को देश का अगला उप सेना प्रमुख बनाने का फैसला किया है। और दोस्तों ये है आज के वीडियो का अंतिम प्रश्न कि हाल ही में इंडोनेशिया की नई राजधानी कौन सी बनी है? और इसका आंसर हो जाएगा नुसंतारा, ऑप्शन बी इसका करेक्ट है। जकार्ता अब बहुत ही घनी आबादी का शहर है जहां पर मूलभूत सुविधाओं के लिए संघर्ष बहुत ज़्यादा हो रहा है, इसीलिए अब सरकार ने देश की राजधानी इंडोनेशिया की राजधानी को नुसंतारा करने की घोषणा कर दी है। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ आप इसे लाइक जरूर कीजिएगा, अपने दोस्तों के बीच इसे शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चैनल पर अगर पहली बार हैं तो करंट अफेयर की पूरी तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकॉन को प्रेस करके ऑल पर जरूर दबाइएगा। उम्मीद करता हूं कि आप वीडियो को जरूर लाइक करेंगे। इसी उम्मीद के साथ आप लोगों से विदा लेता हूं। शीघ्र मिलेंगे हम आपसे एक नए वीडियो में। आज्ञा दीजिए, नमस्कार, जय हिंद।